हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। अब हम बात करेंगे अपने worksheet number fourth, tenth class की english वर्कबुक है। लेसन अपना थर्ड है, उसका पार्ट सेकंड है। टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग की जो चैप्टर है थर्ड, उसका पार्ट सेकंड है ब्लैक एरोप्लेन। ठीक है ना, देखते हैं क्या है इसमें। Read the question carefully and choose the correct alternative. सही से क्वेश्चन को पढ़िए और सही अल्टरनेटिव चुनिए। ठीक है, सावधानी पूर्वक पढ़कर। What was the name of the aeroplane of the narrator? Narrator के एरोप्लेन का नाम था डकोटा। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। Where was the narrator going? Narrator कहाँ जा रहे थे? तो he was going to England. ठीक है ना, अगला क्वेश्चन देखते हैं। What did the narrator see in the sky like black mountains? Black mountains जैसा उसने स्काई में क्या देखा? तो आप कहेंगे स्टॉर्म क्लाउड्स। ठीक है ना, बादलों का तूफान देखा जिसके कारण चारों ओर अंधेरा हो गया। फिर देखिए, how many aeroplanes did the woman see on the radar in the storm? Storm में उसने राडार में कितने एरोप्लेन देखे? तो ओनली वन, उसने एक ही देखा था। नेक्स्ट है, आपको करेक्ट फॉर्म भरनी है वर्ब की। तो देखिए यहाँ पे the old aeroplane dash and twisted in the air. अब आप कैसे पता लगेंगे कि यहाँ जंप डी भरना है? तो देखिएगा ये जो एंड होता है ना, इसके दोनों साइड सेम वर्ब आती है। कहने का मतलब अगर इस साइड ये सेकंड आई है फॉर्म ट्विस्टेड, तो इधर भी ट्विस्टेड, अ, जंप्ड आएगा। कहने का मतलब सेकंड फॉर्म आएगी। ठीक है, I dash the map and the compass and turn. अब देखो यहाँ टर्न आया है, ठीक है ना, और द डकोटा 12 डिग्री वेस्ट, तो ये पास्ट को शो कर रहा है, इसलिए यहाँ पे चेक्ड। आई वेंट, फिर से आपने देखा I went and asked a woman in the control centre. फिर देखिए यहाँ पे भी क्योंकि पूरी पास्ट में ही बात चल रही तो आई कम का केम हो गया। ठीक है ना, अगला देखते हैं, इसमें आपको पैसेज पढ़ना है, ठीक है ना, और फिर क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो देखिए क्या है, how far was Paris from there at the time of storm. Storm के समय जब अपने राइटर नरेटर जा रहे थे, पेरिस कितना दूर था? तो Paris was about 150 kilometre far. What was the risk for narrator? Narrator के लिए रिस्क क्या था? The risk was to fly through the black storm cloud. उसको काले घने बादलों के अंदर से एरोप्लेन को ले जाना उसके लिए रिस्क था। Why was it impossible to see anything outside the aeroplane? कुछ भी एरोप्लेन के बाहर देखना इम्पॉसिबल क्यों था? बिकॉज ऑफ डार्क क्लाउड्स। ठीक है ना। Write the word from the passage which means danger. तो डेंजर का होता है रिस्क। ठीक है ना, सेम मीनिंग वाला। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक शानदार ढंग से पढ़ते रहिए। किसी में कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है ना, ओके बाय, जय हिंद, जय भारत।